shemaroo के नए वीडियोस के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें।
मैं आपके घर पे पुत्र बन के जन्म लूंगा। यह पाप की पोटली इधर नहीं रहेगी।
तुम्हारी बहन शगुना का विवाह पक्का हो गया है। मैं उसी वक्त वो रिश्ता खत्म कर दूंगा। देखते कौन किसका सिर लेके जाता है। हे भगवान, ये क्या हो रहा है? मेरे राज्य में इतनी सारी परेशानियां क्यों हैं? हे प्रभु, क्या निसंतान होना पाप है?
जय हो महाराज की।
क्या बात है कोयली?
महाराज, मेरी एक बात मानोगे क्या आप? आप ना योगीराज के पास जरूर जाइए, वो सिद्ध पुरुष हैं। उनकी कृपा से ही मुझे संतान की प्राप्ति हुई है। मुझे पूर्ण विश्वास है कि आप उनके पास जाएंगे तो आपकी मनोकामना जरूर पूर्ण होगी।
चंडिके स्वाहा। अरे जिस देश में तेरे ऐसा निसंतान राजा होता है, उधर संकट ना आए तो और क्या होगा?
निसंतान राजा धरती के लिए पाप और प्रजा के लिए श्राप है।
योगीराज, अब आपके जप तप और शक्ति से मुझे और मेरी प्रजा को इस संकट में से बाहर निकाल सकते हो।
क्यों? तुम्हें तुम्हारे द्वारकाधीश पे बहुत भरोसा था ना, तो जाओ उसके पास, मेरे पास क्यों आए हो?
योगीराज, आपको आपकी शक्ति पे बहुत अहंकार है ना, तो मेरी भी एक बात सुन लो। मैं मेरी प्रार्थना लेके द्वारकापुरी ज़रूर जाऊंगा और वहाँ से मेरे द्वारकाधीश के आशीर्वाद लेके ज़रूर वापस आऊँगा। जो प्रभु मेरी पुकार नहीं सुनेंगे तो उधर ही मैं जल समाधि ले लूँगा, पर आपके पास कभी नहीं आऊँगा।
<laughs>
द्वारकाधीश, हे द्वारकाधीश, हे मेरे भगवान, मेरे ऊपर दया करना। आज आपके सामने आपका ये दास भीख मांगने के लिए आया है। मेरे पर से कलंक निकालो प्रभु, मुझे संकट में से निकालो प्रभु। आप ही कुछ कर सकते हो प्रभु। प्रभु, मैं इतनी प्रार्थना कर रहा हूँ और आप चुप हो। अरे निर्दयी, कपटी, छलिया, अब मेरी भी एक बात सुन लो। अगर आपने मेरी प्रार्थना नहीं सुनी तो मैं आपके क्षीर सागर में ही जल समाधि ले लूंगा। उसके बाद कलंक का टीका आपके सर पर लगेगा, आपके सिर पर लगेगा।
हे मेरे कृष्ण जी रे, दुनिया के मोह माया को छोड़ के आया मैं तुम्हारे पास। ले लो जी मुझे अपने शरण में। हे द्वारिकाधीश महाराज भगवान जी।
प्रभु, आपके सिर पर खून।
ये तो भक्त के भक्ति का प्रसाद है।
मुझे माफ करो प्रभु, मुझे माफ करो।
मैं आपकी प्रजा की पीड़ा और आपका संकट समझ सकता हूँ। मैं आपके घर पे पुत्र बन के जन्म लूंगा।
पर प्रभु, मुझे मालूम कैसे पड़ेगा?
जब कुमकुम वाले पैर के निशान पड़ेंगे और पानी का दूध हो जाएगा।
मैं धन्य हो गया प्रभु, मैं धन्य हो गया।
हे भाद्र मास में चंद्रमा चमके तुम्हारे सर पे। हे प्रभु जी रामदेव का जन्म हो रहा है। हे प्रभु जी आप रखना हमारी लाज।
महाराज, महाराज, महाराज की जय हो, बधाई हो महाराज, आपको पुत्र रत्न की प्राप्ति हुई।
कुमकुम के पैरों के निशान दिखे, पानी का दूध हो गया।
नहीं महाराज।
आज ही वो समय है, पर अभी तक मेरे प्रभु नहीं पधारे।
हे अंबर से एक तारा निकला और दिए जैसा चमक उठा। हे दोनों जुड़वा बच्चे को माता मृणाल देवी ने जन्म दिया। हे मेरे परमेश्वर, हे लीला करने को प्रभु जी है पधारे, लाल लाल पैरों के छाप लिए। ओ मेरे रामदेव जी, ओ मेरे रामदेव जी, ओ रामदेव जी हो। हे पानी को दूध बना कर देखो, अपना चमत्कार दिखलाया। बाबा रामदेव जी, ओ मेरे रामदेव जी, ओ बाबा रामदेव जी, मेरे रामदेव जी।
द्वारकाधीश, आपका वचन रखने के लिए आप आ गए। जय हो द्वारकाधीश। रानी, मैंने प्रभु के पास तो एक ही संतान की इच्छा जाहिर की थी, पर भगवान कितने दयालु है, हमें दो दो संतान की प्राप्ति हुई।
हाँ स्वामी, देखिए साक्षात बलराम और श्री कृष्ण की जोड़ी लग रही है।
हे बड़ा है देव और छोटा रामदेव, दोनों मिलके देखो कैसे करे चमत्कार देव रामदेव जी। हो बाबा रामदेव जी, हो बाबा रामदेव जी, हो बाबा रामदेव जी। हे रामदेव की कृपा से देखो उनकी महिमा से, नदी नाला बारिश घिर घिर आए, देखो घिर घिर आए, देखो घिर घिर आए। हो बाबा रामदेव जी, हो बाबा रामदेव जी, हो बाबा रामदेव।
चमत्कार? कैसा चमत्कार? अरे किसी दासी ने इसका पुत्र उस राजा के सामने रख दिया होगा और राजा रानी खुश हो गए होंगे और राष्ट्र का खजाना लुटा रहे हैं। चल चल तू भी जा, नहीं तो तुम्हारा सोना किसी और को दे देंगे।
सबकी बुद्धि भ्रष्ट हो गई है ऐसा लग रहा है, और आप लोग इन बच्चों को भगवान का अवतार मान रहे हो, और महाराज तो राज्य का खजाना लुटा रहे हैं। आप इस तरह से भोले भाले मत बनो। मुझे तो ये बच्चा जादूगर लगता है। आ! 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 आ!
हे माँ के आशीर्वाद और पिता के प्यार से दोनों देखो देखो कैसे बड़े हो गए, दोनों देखो देखो कैसे बड़े हो गए। हो बाबा रामदेव जी, हो बाबा रामदेव जी, हो बाबा रामदेव जी।
बहुत बहुत मुबारक हो राजा साहेब, ये मेरी तरफ से राजकुमार के लिए एक छोटी सी भेंट। माँ, ये घोड़ा तो मैं चलाऊंगा।
राजकुमार, कपड़े के घोड़ों को कोई चलाता है भला?
माँ, ये घोड़ा तो उड़ेगा।
ओ देखो रामदेव बाबा बड़े होके घोड़े पर सवार होके कैसे निकले, दुनिया सारी देखो जय जय करते हैं, देखो जय जय करते। हो बाबा रामदेव जी, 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 हो बाबा रामदेव जी। हे रोते हुए बालक को रामदेव निहारे, देखो लावारिस बच्चे को कैसे गोद में उठाए, देखो गोद में उठाए। बाबा रामदेव जी, बाबा रामदेव, बाबा रामदेव जी, बाबा रामदेव।
माँ, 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 ये देखो, मुझे एक झाड़ की डाली पे से मिली है। बेटा रामदेव, ये किसकी लड़की है?
किसी की भी हो, पर आज से ये हमारी है।
माँ, ये झाड़ की डाली पे से मिली है, इसलिए मैं इसका नाम डाली रख रहा हूँ। अभी ये हमारे साथ ही रहेंगी।
नहीं, ये पाप की पोटली इधर नहीं रहेगी।
ये पाप की पोटली कैसे हो सकती है? मुझे एक भी पाप आप बता सकते हो?
अरे तू कौन है जो मुझे पूछ रहा है? ये जो पाप की पोटली नहीं है तो क्या पुण्य का पहाड़ है? अरे जिसके माँ बाप का कोई पता नहीं है, कुटुंब कबीला क्या है पता नहीं, ये रास्ते की धूल, ये पाप की पोटली तो क्या माथे का चंदन है? बोल, मुझे तो उसके माँ बाप का नाम बता सकता है तो बोल, कौन है उसके माँ बाप?
जो अपने माँ बाप है।
रामदेव।
क्रोध मत करो योगीराज, आप तो महाज्ञानी हो। आप तो ये भी जानते हो कि ऊपर वाला, आप, मैं, हम सब परमपिता परमेश्वर की संतानें हैं।
अरे नादान बालक, तू ऐसा बोल के उसके माँ बाप के गंदे काम को छुपा नहीं सकता, समझे?
इसके माँ बाप इस लड़की को मिले, ये कैसे हो सकता है? मुझे तो एक गंगा की तरह एकदम पवित्र लगती है।
अरे मूर्ख, तू ऐसी अच्छी अच्छी बातें करके लोगों की आंखों में धूल नहीं झोंक सकता। मैं कहता हूं कि इस लड़की को जगत में कोई नहीं अपनाएगा।
जिसको कोई नहीं अपनाएगा उसे रामदेव अपनाएगा। ये डाली मुझे मेरे जान से भी प्यारी होगी।
रामदेव, राजन, क्या आप भी इस नादान लड़के की बातों में आ गए हो?
इसकी बातें तो मुझे भगवान की बातें लगती है।
तो राजन, तो मेरी भी भविष्यवाणी आप सुन लो। आज तुम इस नादान लड़के की बातों में आके अपना धर्म भ्रष्ट कर रहे हो। आने वाले समय में तुम्हारा पूरा राष्ट्र बर्बाद हो जाएगा और तुम्हारे पूरे राष्ट्र का सर्वनाश हो जाएगा।
दीजिए माँ। अरे नमस्कार।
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 शक्कर ले लो,
अरे
अरे आप बाजार आए, क्या लेंगे?
शक्कर। अरे मीठी मीठी शक्कर।
भाई, आप शक्कर का कर देते हो?
कर? कैसा कर?
जो आप बेच रहे हो उसका बोल रहा हूँ।
अरे भाई, मैं तो नमक बेच रहा हूँ। ये नमक पे कभी कर होता है?
जैसी आपकी भावना।
<laughs> आया बड़ा कर लेने वाला। नागर सेठ, आप झूठ क्यों बोल रहे हो? रामदेव तो बड़े सिद्ध पुरुष है। अरे चुप कर। अरे शक्कर ले लो, शक्कर, शक्कर ले लो, शक्कर, मीठी मीठी शक्कर।
अरे थोड़ा मुझे चखने मिलेगा?
अरे लो लो, चखो ना।
तो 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 तो। अरे ये तो नमक है, नमक।
अरे अरे ये क्या बोल रहे हो अब? नहीं,
अरे गलत बेचता है, मारो इसको, मारो और मारो, हाँ मारो मारो।
अरे अरे नहीं, अरे रुको। <laughs> मैं तो बर्बाद हो गया प्रभु, मैं तो बर्बाद हो गया। मेरी गलती हो गई प्रभु, मुझे माफ कर दो प्रभु, मुझे माफ कर दो।
ठीक है, पर याद रखना ऐसा झूठ कभी मत बोलना।
अब से कभी नहीं बोलूंगा, कभी नहीं प्रभु।
जाओ, तुम्हें माफ किया।
ओ शक्कर से मीठा देखो मिश्री बना के, चमत्कार से देखो क्या क्या करे। देखो रामदेव, देखो रामदेव, देखो रामदेव, हो देखो रामदेव, देखो रामदेव, हो देखो रामदेव।
बोलो रामदेव जी की,
जय हो,
जय
बोलो रामदेव जी की,
जय हो,
जय
रामदेव जी की।
जय हो।
जय।
<laughs> अरे बचाओ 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 बचाओ
अरे भागो, राक्षस आया, अपने आप को बचाओ मुन्ना।
बचाओ बचाओ, अरे बचाओ कोई बचाओ।
महाराज बचाओ हमें।
अरे क्या हुआ? अरे राक्षस आ रहे हैं, भाग जाओ। आज इस राक्षस को मैं नहीं छोड़ूंगा।
नहीं भाई नहीं, नहीं बेटा नहीं, मैं तुम्हें नहीं जाने दूंगी।
मैं जाऊंगा माँ, मैं जाऊंगा। नहीं बेटा रामदेव नहीं। पिताजी, हमारे राजपूत का धर्म है, दुश्मन को सामने आता देख पीछे नहीं हटते। आशीर्वाद दो। रामदेव।
हो लोगों की पुकार सुन के रामदेव पधारे, देखो वो पहुंच गए बालीनाथ की कुटिया में। बोलो रामदेव जय हो, बोलो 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 रामदेव की जय हो, बोलो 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 रामदेव की जय।
रुको बेटा, आप कौन हो? रामदेव। बेटा आप जल्दी से यहाँ से चले जाओ, नहीं तो राक्षस तुम्हें खा जाएगा। आप चिंता मत करो मुनिवर, मैं जिस काम के लिए आया हूँ वो पूरा करके ही जाऊंगा। तू तो एक बालक है। मैं बालक हूँ या राक्षस का काल, ये आपको अभी पता चल जाएगा। हे भगवान, ये कैसे धर्म संकट में मैं फंस गया हूँ। जा बेटा, जल्दी मेरी झोपड़ी में छुप जा, नहीं तो राक्षस तुम्हें खा जाएगा। चलो चलो जल्दी जाओ बेटा, अंदर छुप जाओ। सो जाओ बेटा, सो जाओ।
हे भगवान, इस बालक की रक्षा करना।
इंसान खराब होते हैं, सब इंसान खराब होते हैं, इंसान खराब होते हैं, इंसान खराब होते हैं, इंसान खराब होते हैं, खराब होते हैं, इंसान खराब होते हैं।
अरे दूर दूर तक तो इंसान नहीं दिख रहे हैं, नहीं तो मैं हूँ, मुझे खा जाओ। ए राक्षस, आजा आजा।
हे राक्षस आकर चद्दर खींचता रह गया, रामदेव इनको देख के मन ही मन मुस्कुराए। जय जय बाबा रामदेव जी, जय बाबा रामदेव जी, बाबा रामदेव जी, ओ जी बाबा रामदेव जी। हे देख के चमत्कार राक्षस घबराया, रामदेव को देख के भागा देखो राक्षस, भागा देखो राक्षस, भागा देखो राक्षस। हो बाबा रामदेव जी, हो बाबा रामदेव जी, हो बाबा रामदेव जी। हे जैसे ही राक्षस रामदेव को मारने आए, वैसे ही उड़ के देखो लात मारे, रामदेव लात मारे। हो बाबा रामदेव जी, हो बाबा रामदेव जी, हो बाबा रामदेव जी। हे मार खा के राक्षस देखो कैसे धरती पे गिरा, काल बन के रामदेव छाती ऊपर चढ़ा, देखो छाती ऊपर चढ़ा। हो बाबा रामदेव जी, हो बाबा रामदेव जी, हो बाबा रामदेव जी।
हे प्रभु, मैंने आपको समझने में बहुत बड़ी गलती की है। आप तो अवतारी पुरुष हो। प्रभु, इधर दूर दूर तक पानी नहीं है, कुछ कीजिए प्रभु, आप कुछ कीजिए।
हे साधु की बात पर विचार करके रामदेव ऐसा बड़ा समुद्र बनाया, ऐसा बड़ा समुद्र बनाया।
कुछ भी कहो योगीराज, मुझे तो कभी कभी ये रामदेव ना चमत्कारी बाबा लगता है।
चुप बैठ,
अबे आप ही देख लो, कपड़े का घोड़ा उड़ाया, इतने बड़े बलशाली राक्षस को मार डाला, नमक को शक्कर बना दी।
बस कर तुम्हारी ये बकवास। वो राक्षस तो उसके कर्मों से ही मर गया, उसमें उसने क्या चमत्कार किया है? उसको जो चमत्कार ही कर रहे होंगे तो गांव में जो अंधे लूले लंगड़े इंसान है उसे ठीक करके दिखाओ तो मैं मानूं।
हे देखो छोटा रामदेव कैसे सेवा करे निष्पाप, सबका करे उद्धार करे सबका कल्याण। हे रामदेव जी रोगी का करे देखो कैसे इलाज। हे बाबा का एक स्पर्श से सारा रोग व्याधि देखो मिट जाए। हे बाबा रामदेव जी जय हो रामदेव जी, हो बाबा रामदेव जी। हे घोड़े पे सवार होके वीर कैसे आए देखो, प्रजा देखो कैसे नमस्कार करे देव रामदेव को, देव रामदेव को। हे बाबा रामदेव जी जय हो रामदेव जी, हो बाबा रामदेव जी। हे घोड़े पे सवार देखो बाबा रामदेव कैसे जनता के दुख सुख देखे। रामदेव देखो कैसे आशीष देते संसार के लोगों को। रामदेव जी बोलो रामदेव जी।
डाली डाली, मेरा भाई कहाँ है? ये तो कोई दुखी इंसान की सेवा करते होंगे, आते ही होंगे। आज के इस रक्षाबंधन के दिन पर भी भाई बाहर है।
शकुना,
हाँ भाई।
ये लो, बांधो राखी।
हे बांध कर राखी देखो बहना कैसे मुस्कुराई रामदेव को। राखी की लाज रखना मोरे भैया रामदेव जी, हे रामदेव जी।
बेटा रामदेव, बेटा बहुत ही महत्वपूर्ण बात है। क्या बात है पिताजी? तुम्हारी बहन शगुना का विवाह पक्का हो गया है।
पुत्र नंदकुमार के साथ इसका विवाह संपन्न होगा। एकादशी का मुहूर्त निकला है।
जय चंडिके।
आइए आइए, पधारिए योगीराज।
आपको आपकी कुल की मर्यादा और मान सम्मान की परवाह नहीं है। राजा अजमल के साथ रिश्ता जोड़ के आप आपका धर्म भ्रष्ट कर रहे हो।
आप ये कैसी बात कर रहे हो योगीराज?
उनके घर पे एक अछूत लड़की रहती है और उनका बेटा रामदेव अछूत के साथ उठता बैठता है, और ये बात तो सारी दुनिया को पता है। आप आपके लड़के का रिश्ता वहां बांधना चाहते हो?
ये बात तो मुझे पता ही नहीं थी। मैं अभी के अभी अजमल जी के घर पे रिश्ता तोड़ने की खबर भेजता हूँ। अभी ये रिश्ता नहीं रहा।
नहीं नहीं, उन्हें इतनी आसानी से जाने नहीं देंगे। जैसे उन्होंने आपका धर्म भ्रष्ट किया है, वैसे ही भरी सभा में आप उनका अपमान करो, तभी मेरी इच्छा और आपका मान संपूर्ण होगा।
तो ठीक है योगीराज, मैं आपसे वादा करता हूँ, मैं उसी वक्त वो रिश्ता खत्म कर दूंगा। रुक जाओ, ये शादी नहीं होगी।
हाँ?
अरे क्या हुआ समधी जी, हमसे कोई गलती हो गई है? गलती? बहुत बड़ी गलती है। इस लड़की को अपना कर आपने आपका धर्म भ्रष्ट कर दिया है।
हाँ?
वैसे तो इस लड़की में क्या खोट है? खराबी इतनी है कि आपने उसको अपना के राजपूत की शान पे पानी फेर दिया है। कौन है इसके माँ बाप? क्या है इसकी जात? जात? समधी जी, ये भी द्वारकाधीश की संतान है। अब मुझे आपकी कोई भी बात नहीं सुननी है। चलो बेटा, चलो यहाँ से। नहीं, आप ऐसे नहीं जा सकते हो। इस मंडप में से मेरी बहन की बारात वापस नहीं जाएगी। तुम कौन हो मुझे रोकने वाले?
रामदेव, सगुना का भाई। ओह, वही रामदेव ना जिसके माँ बाप को कोई पता ही नहीं है, जिसे कोई राजा के गोद में डाल के चला गया। ये वही अनाथ सबके सामने खुद को कन्या के भाई कह रहा है। क्या बोल रहे हो समधी जी? ये तो मेरे आंखों का रतन, मेरा लाल, मेरे जीवन का आधार है। तो अपने लड़के को और अपनी लड़की को जीवन भर अपने साथ ही रखना। मैं तो अभी के अभी जा रहा हूँ।
नहीं नहीं, आप यहाँ से मत जाइए, मैं चली जाती हूँ।
नहीं डाली, अब तुम कहीं भी नहीं जाओगी। पानी अब सर पे चढ़ चुका है। या तो मेरी बहन को ले जाओ या फिर आपका सिर देके। देखते कौन किसका सिर लेके जाता है। हो जाओ तैयार, मारो। ये कैसे हुआ? बस करो बापू, मंडप में आई हुई बारात वापस नहीं जाएगी। राजपूत धर्म के लिए मैं शादी करने को तैयार हूँ।
हे अच्छा घर देख के बहना की शादी कैसे करवाए, देखो बाबा रामदेव। जय जय बोलो रामदेव जी, बाबा रामदेव जी, बाबा रामदेव जी हो जी।
इस बहू का स्वागत करने की कोई जरूरत नहीं है। उस घर में हमारा बहुत अपमान हुआ है, उसका मैं तिल तिल बदला लूंगा। आज से ये लड़की इस महल में रानी बन के नहीं, दासी बन के रहेगी।
आओ महारानी आओ।